The penguin. Matt Reeves की बैटमैन यूनिवर्स ने the penguin की ओरिजिनल बैक स्टोरी चेंज कर दी है। इस यूनिवर्स का पेंगुइन एकेए ऑज़ कॉब किसी सुपर वेल्दी नहीं बल्कि एक अपर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है। द बैटमैन मूवी में ऑज का इंट्रोडक्शन कार्माइन फैल्कन के लिए काम करने वाले बस एक साइड विलन की तरह हुआ था। जस्ट इन केस अगर आप भूल गए हो, गॉथम सिटी में दो बड़े गैंग्स हैं, फैल्कन और मरोनी। बट पावर के इसमें कार्माइन फैल्कन की गैंग सैल मरोनी से काफी आगे निकल चुकी थी। कार्माइन गॉथम सिटी का मेन मॉब बॉस था, यानी द बैटमैन मूवी में कार्माइन की मौत के बाद अब गॉथम सिटी में एक बड़ा पावर वैक्यूम क्रिएट हो गया है कि भाई अब इतने बड़े मॉबस्टर की जगह लेगा कौन। कॉमिक्स में पेंगुइन ऑलरेडी एक अंडरग्राउंड किंग पिन या मॉब बॉस की तरह है, बट इस सीरीज में हम ऑज़ कॉब को धीरे धीरे एक साइड विलन से मेन विलन बनता देखेंगे। पहला एपिसोड देखते ही एक बात साफ हो गई कि एचबीओ पेंगुइन की स्टोरी को एकदम सोप्रानोस के स्टाइल में दिखाने वाले हैं। आई मीन शो देखते वक्त ही एकदम ऐसे गॉथम सिटी वाले सोप्रानोस के वाइब्स आ रहे थे। प्लस दोनों ही कैरेक्टर्स इटालियन हैं, तो ये कनेक्शन बनाना एकदम नेचुरल भी लगता है। यस, द बैटमैन यूनिवर्स का पेंगुइन ब्रिटिश नहीं बल्कि इटालियन डिसेंट का है, इसीलिए इसका नाम ऑसवाल्ड कॉबलपॉट नहीं बल्कि ऑज कॉब है। Okay, back to the story. Episode one की शुरुआत बिना कोई टाइम जंप लिए द बैटमैन मूवी के एंडिंग के बाद से हुई। रिडलर के धमाकों से सारे गॉथम सिटी में फ्लड्स आ गए थे। ऑज खिड़की में खड़ा गॉथम सिटी स्काईलाइन देखते हुए न्यूज सुन रहा था। कार्माइन फैल्कन की मौत के बाद सारे शहर में गुंडागर्दी आम हो गई थी और हर चौक में एक नया ड्रग डीलर पनप रहा था। अपेरेंटली इस वक्त द बैटमैन फ्लड में फंसे लोगों को बचाने में बिजी था, तो ये ग्राउंड लेवल के छोटे मोटे गुंडों पर ध्यान देने उसके पास ज्यादा टाइम नहीं है। रिपोर्ट्स का मानना था कि कार्माइन की मौत के बाद उसका चरसी बेटा एल्बर्टो फैल्कन उसकी गद्दी संभालेगा। इस न्यूज को सुनकर ऑज जरा भी खुश नहीं लग रहा था। ऑज फौरन अपने पर्पल मजराटी में बैठकर आइसबर्ग लॉन्च चला गया। इसने एक हथौड़ा लेकर लॉन्च में बने कार्माइन के ऑफिस वाली तिजोरी तोड़ दी। तिजोरी के अंदर कुछ जेवर और काउंसिलमैन सेबास्टियन हेडी और जॉनी विटी के खिलाफ ब्लैकमेल मटेरियल पड़ा था। ये चीज शायद आगे की स्टोरी के लिए इंपॉर्टेंट होगी। ऑज ये देखकर बहुत खुश हो गया, पर तभी अचानक वहां एल्बर्टो आ गया। ऑज ने फौरन बात घुमाते हुए कहा कि वो तो यहाँ एल्बर्टो को उसके पापा के गहने देने आया था। ऑज ने एल्बर्टो को बताया कि उसे पूरा भरोसा है कि एल्बर्टो अपनी नई पोजीशन को अच्छे से हैंडल करेगा, बट अगर फिर भी एल्बर्टो थोड़ा नर्वस फील कर रहा है तो ऑज उसे ड्रग्स देकर शांत कर सकता है। बट एल्बर्टो किसी बड़े ड्रग डीलिंग की प्लानिंग में था। वो डील पूरी होने तक वो खुद को ड्रग से दूर रखेगा। ये सुनते ही ऑज ने उसे दारू ऑफर की। फिर एल्बर्टो और ऑज हंसी खुशी बेस्ट फ्रेंड्स की तरह पीने बैठ गए। लेकिन एल्बर्टो बेचारा अपनी बुरी आदत का मारा, आखिरकार उसने नाक के नहीं तो आंख के ड्रग्स ले ही लिए।
यही बातों बातों ने अल्बर्टो ने ऑज को बताया कि वो अब मार्केट में एक ऐसा ड्रग लेकर आने वाला है जो सबको हिला कर रख देगा। शायद यहां स्केयर क्रो की बात हो रही थी। फिर ऑज की वफादारी के बदले एल्बर्टो ने उसे एक डायमंड नेकलेस गिफ्ट कर दिया। कार्माइन ने एल्बर्टो को बताया था कि ऑज उसके सबसे फेवरेट सोल्जर्स में से एक है। हमारा के ऑज कार्माइन के नाक के नीचे से उसी का थोड़ा थोड़ा पैसा चुराया करता था, पर इस बात से कार्माइन को कभी कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि उसे अच्छे से पता था कि ऑज जैसे लो लेवल के क्रिमिनल्स में यह चिल्लर पैसा चुराना आम बात थी। फिर एल्बर्टो ऑज के सामने उसकी पिंक की रिंग फ्लॉन्ट करने लगा। ये रिंग एक्चुअल में साल्वाटोर मरोनी की थी, जो कार्माइन एक ट्रॉफी की तरह पहनता था। मरोनी को हमेशा उसकी हार जताने। एल्बर्टो ने ऑज से पूछा कि क्या उसे रिंग पहनकर ट्राई करनी है, पर ऑज ने इस बात से साफ मना कर दिया। एल्बर्टो को अंदर ही अंदर टेंशन हो रही थी कि क्या वो कभी अपने बाप जैसी इज्जत कमा भी पाएगा। ऑज ने उसे समझाते हुए कहा कि पावर्स अलग अलग टाइप के होते हैं। ऑज ने यहाँ एल्बर्टो को एक पुराने गैंगस्टर रेक्स कैलेब्रीज का एग्जाम्पल दिया, जो बरसों पहले ऑज के मोहल्ले में रहता था। गॉडफादर टाइप का गैंगस्टर जो क्राइम के साथ साथ अपने पैसे और पावर की मदद से आम लोगों की मदद भी किया करता था। लोग रेक्स की इतनी इज्जत करते थे कि उसके मरने के बाद मोहल्ले वालों ने रेक्स की याद में मोर्चा तक निकाल दिया। ऑज को भी बिल्कुल ऐसे ही टाइप की इज्जत चाहिए थी। ऑज का यह चिंदी सपना सुनकर एल्बर्टो उस पर जोर जोर से हंसने लग गया कि भाई तेरे जैसे लो लेवल के गैंगस्टर की सोच भी ऐसी ही छोटी हो सकती है। यह सुनते ही ऑज ने गुस्से से एल्बर्टो के छाती में पांच गोलियां दाग दी। एल्बर्टो वहीं जगह पर मर गया। एल्बर्टो की लाश को देखकर ऑज जोर जोर से हंसने लग गया, बट तभी उसे रियलाइज हुआ कि भाई ये मैंने क्या कर दिया। फिर ऑज एल्बर्टो का फोन अनलॉक करके उसकी बॉडी ठिकाने लगाने नीचे ले गया। बाहर कुछ सड़क छाप चोर ऑज की गाड़ी के रिम्स चुराने की कोशिश कर रहे थे। ये देखते ही ऑज सीधा उन पर गोलियां चलाने लगा। एक गोली जाकर सीधा गाड़ी के डिक्की में लग गई। बाकी सब तो भाग गए, बट ऑज ने विक्टर अगिलार नामी एक चोर को धर दबोचा। ऑज अब विक्टर की मदद से पहले एल्बर्टो की बॉडी को ठिकाने लगाएगा, बाद में उसे भी मार देगा। एटलीस्ट ऑज का इनिशियल प्लान तो यही था। ऑज एल्बर्टो की बॉडी डिक्की में डालकर विक्टर के साथ वहां से चला गया। एल्बर्टो के फोन से ऑज ने शिपमेंट की डिलीवरी डेट और टाइमिंग वगैरह सब पता कर ली। विक्टर इस वक्त गाड़ी चला रहा था। विक्टर से बात करते वक्त ऑज को पता चला कि वो भी इसी की तरह गॉथम के ईस्ट साइड से है। ऑज बचपन में उसके भाइयों के साथ क्राउन पॉइंट के सोडा शॉप में सारे फ्लेवर्स मिक्स करके सुसाइड स्लशी बनाकर पिया करता था। ऑज मस्त अपने नॉस्टैल्जिक ख्यालों में खो गया। विक्टर की अभी भी फटी पड़ी थी। आज की रात का अलाबाई बनाने ऑज ईव से मिलने चला गया ताकि मर्डर इन्वेस्टिगेशन के टाइम ईव ऑज के लिए गवाही दे कि हाँ उस रात ये मेरे साथ था। बट ईव रात को साढ़े दस के बाद फ्री थी।
फिर ऑज ने अल्बर्टो की बॉडी को एक जंक यार्ड में छुपा दिया। जाने से पहले ऑज ने अल्बर्टो के हाथ से मरोनी की रिंग निकाल ली। ऑज ने विक्टर के छोटे एम्बिशंस का मजाक उड़ाते हुए कहा कि अगर ये थोड़ा दिमाग लगाते तो गाड़ी रिम्स ऐसे जंक यार्ड से ही चुरा लेते। ऑज ने विक्टर को बताया कि उसे कुछ बड़ा सोचना चाहिए था। ऑज इधर विक्टर को मारने वाला था, बट इस बात की भनक लगते ही विक्टर उसके सामने अपने जान की भीख मांगने लगा। विक्टर के बाद मनाने के बाद आखिरकार ऑज ने उसे एक आखिरी मौका दे ही दिया। यह सुनते ही विक्टर ने इससे वादा किया कि वो उसके आगे बहुत काम आएगा। बट अगर विक्टर ने चालाकी दिखाने की कोशिश की तो ऑज उसे मछली की तरह चीर देगा। इतना बोलकर ऑज विक्टर को अपने घर ले गया। यही हमें पता चला कि द बैटमैन यूनिवर्स के पेंगुइन का एक पैर क्लब्ड है, यानी ऑज एक पैर से हैंडीकैप्ड है। विक्टर को भी हल्का सा स्पीच प्रॉब्लम था, तो शायद यही देखकर ऑज ने उसे एक और चांस दे दिया और ऊपर से इनडायरेक्टली वो उसके गांव वाला भी तो है। एनीवेज, सुबह होते ही ऑज फिर से अपने डेली वाले काम पर लग गया। ऑज ने सेबेस्टियन हेडी के खिलाफ मौजूद सबूत एक एनवेलप में डालकर कुरियर करने दिए। ऑज ने उसके एम्प्लॉय को बताया कि ध्यान रहे कि इसके रिसीवर को अच्छी तरह से पता हो कि ये पार्सल ऑज ने भेजा है। एनवेलप के अंदर हेडी के जुआरी होने के सबूत थे। ऑज के लोग फ्लड से ड्रग ड्रॉप को रिकवर करने में बिजी थे। माना कि इस फ्लड की वजह से ड्रग की क्वालिटी में इफेक्ट पड़ेगा, बट अगेन ये लोग कौन सी दवाई बेच रहे हैं, किसी को क्या ही फर्क पड़ने वाला है। फिर फैल्कन फैमिली के टॉप बॉसेस ने ऑज को एक इमरजेंसी मीटिंग के लिए बुलवा लिया। फैल्कन के घर पहुंचते ही जॉनी विची और माइलोस ग्रापा ने ऑज को एक निहायत ही बुरी खबर सुनाई कि वो जल्द ही ऑज की फैक्ट्री बंद करके सारे ऑपरेशंस रॉबिन्सविल में शिफ्ट करने वाले हैं। यह सुनते ही ऑज की सटक गई कि वो ऑज से बिना डिस्कस किए उसकी फैक्ट्री बंद करने का डिसीजन कैसे ले सकते हैं। बट जॉनी ने ऑज को समझाते हुए कहा कि ऑज जो फैक्ट्री चला रहा है वो खुद उसका मालिक नहीं है। ऑज ये बात ना भूले कि वो आज भी फैल्कन परिवार के लिए काम करने वाला बस एक नौकर है। फिर ऑज ने दोनों को समझाते हुए कहा कि उसे बस और कुछ दिनों का टाइम चाहिए। ऑज एक ऐसी स्पेशल डील करने वाला है जिसके बाद ऑलमोस्ट सब कुछ बदल जाएगा। ये स्पेशल ड्रग डील वाली बात सुनते ही फैल्कन की बेटी सोफिया धीरे धीरे रूम के अंदर चली आई। सोफिया एक साइको कॉप सीरियल किलर है जो कि हाल ही में आर्खम से छूट कर आई थी। और उसकी बातें सुनकर सोफिया ने उससे सीधा एक ही सवाल किया कि उसका भाई एल्बर्टो कहाँ है। बट ऑज ने इस बात को घुमा दिया कि एल्बर्टो अब काफी बिजी आदमी बन गया है, वो जरूर किसी इंपॉर्टेंट काम से कहीं बाहर गया होगा। लेकिन सोफिया को ऑज की बातों पर पूरा शक होने लगा। बाहर जाते ही सोफिया ने ऑज की गाड़ी पर गोली के निशान देखे। फिर सोफिया इसे जबरदस्ती अपने साथ एक फैंसी रेस्टोरेंट में खाने पर ले गई। सोफिया ने ऑज को बताया कि वो जिस स्पेशल ड्रग डील के बारे में बात कर रहा था ना, उसके बारे में सिर्फ एल्बर्टो और सोफिया ही जानते थे। ऑज का अचानक से इस डील में शामिल हो जाना और उसी वक्त एल्बर्टो का गायब होना, दाल में कुछ काला लग रहा है। बट ऑज इस टाइप के प्रेशर हैंडल करने में एकदम एक्सपर्ट है। इसने सोफिया को बताया कि हाँ, वो एल्बर्टो से अपने लाउंज में मिला था, जहां एल्बर्टो ने ही खुद उसे स्पेशल ड्रग डील के बारे में बताया। मे बी सोफिया को यह बात बताने से पहले ही एल्बर्टो किसी काम से शहर से बाहर चला गया और ऑज को पता नहीं था कि सोफिया जेल से छूट गई है, तो इसीलिए इनके बीच ये कम्युनिकेशन गैप हो गया। ऑज को वाकई में एल्बर्टो की करंट लोकेशन के बारे में कुछ नहीं पता। सोफिया एक साइको विलन की तरह शांति से ऑज की बातें सुन रही थी, बट जाने से पहले इसने ऑज के कान में बताया कि चाहे लोग ऑज को कितना भी अंडर एस्टिमेट कर ले, बट सोफिया अच्छे से जानती है कि ऑज एक्चुअल में कितना पहुंचा हुआ बंदा है। इस पूरे सीन में टेड मोस्बी की बीवी ने कमाल की एक्टिंग की है। आई मीन क्रिस्टीन मिलियोटी का यह साइको रूप देखकर एटलीस्ट मैं तो काफी इंप्रेस हो गया। फिर ऑज विक्टर को लेकर अपनी मां फ्रांसिस के घर चला गया। फ्रांसिस को डिमेंशिया की बीमारी थी और उसने दवाइयां लेना भी बंद कर दिया था। ऑज ने मम्मी को एल्बर्टो का दिया डायमंड नेकलेस पहनाकर बताया कि उन्हें जल्द से जल्द यहां से कहीं दूर जाना होगा। ऑज ने भांप लिया था कि ये साइको सोफिया की गैंग कभी भी इन्हें निपटाने आ सकती है। ऑज का अजीब सा बर्ताव देखकर फ्रांसिस समझ गई कि वो जरूर उससे कुछ छुपा रहा है। ऑज ने आखिरकार अपने मम्मी के सामने कन्फेस कर दिया कि एल्बर्टो उसका बहुत मजाक बना रहा था, तो उसने गुस्से में उसे मार दिया। यहीं हमने देखा कि ऑज की मम्मी तो भाई उससे भी बड़ी गैंगस्टर निकली। फ्रांसिस ने ऑज को बताया कि अगर मारा है तो सीना तान के बोलो ना मारा है। पावर ऐसे छुपने और भागने से नहीं आता, पावर को जताना पड़ता है। फिर रात में विक्टर के साथ गिल्डा मूवी देखते वक्त ऑज के दिमाग में एक आइडिया आया। बेसिकली टीवी पर जो गाना चला था उसका मतलब यह है कि किसी चीज का इल्जाम दूसरे के सर पर डाल देना, एस्केप गोट टाइप सिचुएशन। अगले दिन विक्टर को फ्यूचर की प्लानिंग के स्टेप्स बताकर ऑज सीधा जेल में मरोनी से मिलने चला गया, बेसिकली मरोनी के साथ हाथ मिलाने। बट मरोनी को ऑज जैसे दोगले के साथ काम करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। जाने से पहले ऑज ने मरोनी को उसकी रिंग वापस करके बताया कि बिल्कुल इस रिंग की तरह ही वो मरोनी को उसकी इज्जत भी वापस लौटा सकता है। मरोनी ये रिंग देखकर एकदम हैरान रह गया, इंडिकेटिंग कि ये अब ऑज को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता। घर वापस लौटते ही ऑज ने देखा कि नीचे सोफिया और उसके बंदे ऑज का इंतजार कर रहे थे। ये देखते ही ऑज फौरन वहां से भाग गया, बट सोफिया ने समय रहते ऑज को वहां से भागते देख लिया। ऑज ने बड़ी चतुराई से अपनी मजराटी की डिक्की में छुपकर सबको चकमा देने की कोशिश की, बट सोफिया के आदमियों ने आखिरकार उसे बेहोश करके पकड़ ही लिया। होश आते ही ऑज ने देखा कि सोफिया ने उसे नंगा करके कुर्सी से बांध दिया है। सोफिया ने विक्टर के चिंदी चोर पार्टनर्स में से एक बंदे को पकड़ लिया था। इस बंदे ने सोफिया को साफ साफ बता दिया कि जिस रात एल्बर्टो गायब हुआ था उस टाइम ऑज की पर्पल मजराटी लॉन्च के बाहर खड़ी थी।
यानी ऑज को अल्बर्टो के गायब होने के बारे में कुछ तो पता है, और जब तक ये सच नहीं बता देता सोफिया उसे बुरी तरह से टॉर्चर करते रहेगी। सोफिया अरखम से एक से बढ़कर एक टॉर्चर मेथड सीख कर आई थी। ऑज ने उसे समझाया कि यह लड़का झूठ बोल रहा है। यह सुनते ही अपना साइकोपना दिखाने सोफिया ने बिना कुछ सोचे समझे ऑज के सामने उस लड़के को मार दिया। बट ऑज अब भी अपने बयान पर अड़ा रहा कि उसे वाकई में नहीं पता कि अल्बर्टो कहाँ है। तभी अचानक बाहर एक गाड़ी आकर क्रैश हो गई, जिसके डिक्की में अल्बर्टो की लाश पड़ी थी। किलर ने अल्बर्टो की पिंकी फिंगर काटकर गाड़ी के डिक्की में एक मैसेज भी छोड़ा था, पे बैक टाइम, इंडिकेटिंग कि यह काम जरूर मरोनी गैंग का है। अपने भाई की लाश को देखकर सोफिया चिल्लाकर रोने लग गई। सोफिया की चीखें सुनकर ऑज जोर जोर से हंसने लगा कि भाई इसका प्लान काम कर गया। मरोनी को मिलने जाने से पहले ऑज ने विक्टर को इसी प्लान के बारे में बताया था। ऑज के कहने पर विक्टर ने अल्बर्टो की उंगली काटकर उसकी लाश को फैल्कॉन के घर भिजवा दिया और ऑज ने बड़ी चालाकी से अल्बर्टो की रिंग मरोनी को भी वापस कर दी। अब मरोनी के पास रिंग देखकर सोफिया को भी पूरा यकीन हो जाएगा कि उसके भाई को वाकई में मरोनी नहीं मरवाया है। मरोनी के पास भी इस खून का सारा क्रेडिट लेने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बचा। I mean nothing to lose. इससे उल्टा मरोनी गैंग का दबदबा मार्केट में और बढ़ जाएगा। यानी ऑज ने एक ही तीर में तीन शिकार कर दिए, खुद की जान भी बचा ली, शायद सोफिया को इस पर भरोसा भी हो जाएगा और मरोनी के दिल में इसके लिए रिस्पेक्ट भी बन गई। ऑज और विक्टर सुसाइड स्लशी पीते हुए अपने फ्यूचर को डिस्कस कर रहे थे। धीरे धीरे विक्टर भी ये गैंगस्टर लेवल वाला खून खराबा सीख ही जाएगा। वैसे भी अब ऑज को ये लो लेवल के ड्रॉप शिपमेंट वाले ड्रग बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। जैसे कि अल्बर्टो ने कहा, फ्यूचर में आने वाला वो स्पेशल ड्रग सारे मार्केट का गेम पलट देगा। यानी जो भी उस स्पेशल ड्रग को कंट्रोल करेगा वो सीधा गॉथम पर राज करेगा। और यहां फाइनली ऑस्कॉप एक पेंगुइन के दिल में एक किंग पिन बनने की चिंगारी जाग गई। अच्छा होगा कि विक्टर भी इस प्लान में पूरे मन से ऑज का साथ दे। और यहां होता है एपिसोड वन खत्म। भाई एटलीस्ट पहला एपिसोड तो एकदम कमाल का था। होपफुली शो की क्वालिटी आगे ऐसी ही बनी रहे। अनफॉर्चुनेटली अगला एपिसोड सीधा उनतीस तारीख को आएगा। Alright, that's it for now. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe for more videos like this. मैंने ऐसे और भी वीडियोस बनाए जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you very much for watching and I am hoping to see you in my next one.